नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel RPSC maker पर। दोस्तों सभी को गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। और दोस्तों आज का दिन सभी के लिए मंगलमय हो। तो दोस्तों इन्हीं शुभकामनाओं के साथ स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास। तो दोस्तों यूनिट नंबर थर्ड हमारी स्टार्ट हो चुकी है और उसके अंदर हम हमने जो टॉपिक पढ़ा है व्यक्तिगत विभिन्नताएँ, उसके बाद में हमारा जो टॉपिक आएगा नेक्स्ट व्यक्तित्व यानी Personality. तो इसके अंदर पढ़ेंगे हम व्यक्तित्व यानी Personality, व्यक्तित्व की परिभाषाएँ यानी डेफिनेशन, उसके बाद में पढ़ेंगे हम व्यक्तित्व के सिद्धांत। और दोस्तों आज के वीडियो में हम कंप्लीट कर लेंगे ये पहला सिद्धांत कौन सा है, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। तो दोस्तों ये टॉपिक हम आज के वीडियो में कवर करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है व्यक्तित्व यानी Personality. तो व्यक्तित्व क्या है, देखो व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के परसोना से हुई है। ठीक है, लैटिन भाषा का शब्द है कौन सा, persona, P E R S O N A, persona से हुई है, जिसका अर्थ होता है मास्क या नकली चेहरा अर्थात बाह्य रूप। तो ये क्या है, व्यक्तित्व है। तो दोस्तों जो व्यक्तित्व है इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, लैटिन भाषा के शब्द परसोना से। तो दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है कि लैटिन भाषा की शब्द की उत्पत्ति है, ठीक है, जो व्यक्तित्व है, व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति है वो कौन से शब्द से हुई है, लैटिन भाषा के परसोना से, जिसका अर्थ क्या होता है, नकली चेहरा यानी मास्क यानी मुखौटा। ठीक है, अर्थात बाह्य रूप। व्यक्तित्व का तात्पर्य बाह्य गुणों से लगाया जाता है। व्यक्तित्व जो व्यक्ति होते हैं, व्यक्ति के जो भी बाह्य गुण होते हैं जो हमें दिखाई देते हैं, ठीक है, तो व्यक्ति जो व्यक्ति के बाह्य गुण होते हैं तो उनसे लगाया जाता है व्यक्तित्व का तात्पर्य या अर्थ। व्यक्तित्व व्यक्ति के वंशानुक्रम तथा वातावरण के द्वारा व्यक्ति पर पड़ने वाला प्रभाव का मिश्रण है। ठीक है, तो व्यक्तित्व क्या होता है, व्यक्तित्व होता है व्यक्ति के वंशानुक्रम यानी उसके वंश से एवं वातावरण, उसका जो बाह्य आसपास का वातावरण है उसके द्वारा व्यक्ति पर पड़ने वाला प्रभाव का मिश्रण है। यानी इन दोनों का क्या है, मिश्रण है। किस किस का, एक तो वंशानुक्रम का, यानी उसके जो माता पिता हैं, दादा दादी हैं, नाना नानी है, ठीक है, उनके जो वंशक्रम है, ठीक है, तो वंश का जो प्रभाव पड़ेगा और उस पर किसका प्रभाव पड़ेगा, वातावरण का। जिस प्रकार से उसके माता पिता हैं, एक तो वह उसका उनको फॉलो करेगा, ठीक है। उनका जिस तरह से व्यक्तित्व होगा, उनके जो संतान होगी उनका व्यक्तित्व भी उसी प्रकार से होगा। एक दूसरा करेगा उनको वातावरण, यानी जिस माहौल में वह रह रहा है, यानी जिस समाज में वह पल रहा है, तो अच्छे समाज में पलेगा तो उसका विकास भी अच्छा होगा, ठीक है। तो वंशानुक्रम और वातावरण, इन दोनों का प्रभाव पड़ता है किस पर? व्यक्तित्व पर। फिर आती है इसकी व्यक्तित्व की परिभाषाएं। दोस्तों देखो, व्यक्तित्व की परिभाषाएं क्या है। देखो गिलफोर्ड, तो गिलफोर्ड ने क्या कहा है? गिलफोर्ड ने कहा है व्यक्तित्व गुणों का समन्वित रूप है। व्यक्तित्व गुणों का समन्वित रूप है, ठीक है। तो गिलफोर्ड की जो डेफिनेशन है ये आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछी जाती है कि व्यक्तित्व क्या है, गुणों का, गुणों का समन्वित समन्वित रूप है। फिर आती है नेक्स्ट वुडवर्थ। तो वुडवर्थ क्या है? व्यक्तित्व की, व्यक्ति के व्यवहार की एक समग्र विशेषता ही क्या है? व्यक्तित्व है। क्या है? व्यक्ति के व्यवहार की एक समग्र विशेषता, समग्र विशेषता ही क्या है? व्यक्तित्व है। फिर अगले आती है मार्टन की। मार्टन क्या कहते हैं? व्यक्तित्व व्यक्ति के जन्मजात तथा अर्जित स्वभाव, मूल प्रवृत्तियों, भावनाओं तथा इच्छाओं आदि का समुदाय है। तो मार्टन क्या कहते हैं? मार्टन कहते हैं कि व्यक्तित्व है व्यक्ति के जन्मजात तथा अर्जित स्वभाव, जन्मजात यानी जो उसको जन्म से मिलते हैं, और अर्जित यानी जो बाह्य वातावरण से, बाह्य वातावरण से अर्जित किया है उसने, स्वभाव, मूल प्रवृत्तियों, भावनाओं तथा इच्छाओं आदि का समुदाय है। फिर आती है नेक्स्ट डेफिनेशन है बिग एवं हंट। इन्होंने क्या कहा है? व्यक्तित्व व्यवहार प्रवृत्तियों का एक समग्र रूप है जो व्यक्ति के सामाजिक समायोजन में अभिव्यक्त होता है। तो ये कहा है कि किन्होंने? बिग एवं हंट ने। तो दोस्तों इनकी जो डेफिनेशन है ये आपको याद करनी ही होगी क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आलपोर्ट, तो आलपोर्ट ने क्या कहा है? आलपोर्ट ने कहा है व्यक्तित्व उन मनोदैहिक गुणों का गत्यात्मक संगठन है जो व्यक्ति का वातावरण में अद्वितीय समायोजन निर्धारण करते हैं। तो आलपोर्ट ने क्या कहा है कि व्यक्तित्व उन मनोदैहिक गुणों का गत्यात्मक संगठन है, ठीक है। यानी आलपोर्ट के, आलपोर्ट की जो डेफिनेशन है इसको आप यहाँ से निकाल लो, गुणों का गत्यात्मक संगठन, गुणों का गत्यात्मक संगठन। बिग एवं हंट की क्या है? यह है व्यवहार प्रवृत्तियों का एक समग्र रूप है, व्यवहार प्रवृत्तियों का एक समग्र रूप है।
फिर आते हैं नेक्स्ट, व्यक्तित्व के सिद्धांत। अब देखो दोस्तों, ये सिद्धांत है, ये भी इम्पोर्टेंट है। फर्स्ट है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत किसने दिया है? फ्रायड ने। नव फ्रायड सिद्धांत, करेन हॉर्नी, इरिक फ्राम, एरिक्सन। तो इन्होंने क्या दिया है? नव फ्रायड सिद्धांत। नेक्स्ट है हार्मिक सिद्धांत। हार्मिक सिद्धांत दिया है मैकडूगल, ठीक है, हार्मिक सिद्धांत मैकडूगल। क्षेत्र का सिद्धांत दोस्तों ये हमारे पीछे आ चुका है। क्षेत्र सिद्धांत किसने दिया है? कुर्ट लेविन, क्षेत्र सिद्धांत। आत्मज्ञान का सिद्धांत, आत्मज्ञान का सिद्धांत दिया है मेस्लो ने। जीव विज्ञान, सॉरी जीव सिद्धांत, जो जीव सिद्धांत है वो दिया है गोल्डस्टीन ने। फिर है रचना सिद्धांत, रचना सिद्धांत दिया है शेल्डन ने। आलपोर्ट का सिद्धांत ये दिया है आलपोर्ट ने। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको ये व्यक्तित्व व्यक्तित्व के सिद्धांत है, ये आपको याद करने हैं। फिर आता है अपना जो मनोविश्लेषणात्मक मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। देखो दोस्तों, इनके जो प्रतिपादक हैं, प्रतिपादक कौन है? फ्रायड, सिगमंड फ्रायड। इनके अनुसार व्यक्तित्व के तीन अंग हैं। दोस्तों ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। एग्जाम्पल दिया, आपको एग्जाम्पल देगा, फिर वहाँ से पूछेगा कि इनमें कि इनमें कौन सा व्यक्तित्व का गुण आता है, ठीक है, इदम आएगा या अहम आएगा या परम अहम आएगा। तो दोस्तों इसको आप आज हम गहराई से पढ़ेंगे, ठीक है। आपको समझाने की पूरी कोशिश करूँगा कि आपको बिल्कुल आपके माइंड में सेट हो जाए। दोस्तों इजी है, समझने का प्रयास करना इसको। देखो प्रतिपादक सिगमंड फ्रायड, इनके अनुसार व्यक्तित्व के तीन गुण हैं। कौन कौन से? इदम यानी इड, I D इड। दूसरा होता है आपका अहम यानी ईगो। तीसरा होता है परम अहम यानी सुपर ईगो। तो इस प्रकार से ये तीन अंग हैं। देखो फर्स्ट है इदम, तो इदम क्या है? देखो इदम को समझने का प्रयास करते हैं। देखो इदम होता है यह इच्छाओं की क्या है? जननी है, यानी इच्छाओं की जननी। जो भी हमारी इच्छाएं प्रकट होती है वो इस कंडीशन में, ठीक है, इस सिचुएशन में क्या होती है? प्रकट होती है। अनुचित अनुचित का सॉरी उचित अनुचित का ज्ञान नहीं होता है। तो दोस्तों इस कंडीशन में क्या होता है कि जो व्यक्ति होता है उसके अंदर अनुचित और उचित उसका ज्ञान उसको नहीं होता है। उसे ये नहीं पता होता है ये काम करेंगे तो ये उचित होता है या फिर अनुचित होता है।
यह आनंद सिद्धांत को मानता है, यानी उसे केवल आनंद चाहिए, ठीक है, उसे आनंद चाहिए, उसे ये नहीं चाहिए कि ये सही है या फिर गलत है, ठीक है। एक तरह से जैसे चोरी करना, चोरी करना क्या है, चोरी करने में उसको आनंद तो आ जाएगा, लेकिन उसको ये पता नहीं नहीं रहेगा कि ये उचित है या अनुचित है। यह क्या है, जन्मजात प्रकृति है, ठीक है, यह क्या है, जन्मजात प्रकृति है। फिर है, यह तत्काल सुख व संतुष्टि पाना चाहता है, यह तत्काल सुख व संतुष्टि पाना चाहता है। इदम अचेतन मन का राजा है। जो इदम होता है वो किसका है, अचेतन मन का राजा है। यानी इस कंडीशन के अंदर जो भी मन में इच्छाएं प्रकट होगी, जो भी भावनाएं प्रकट होंगी, वो क्या होगी, अचेतन मन का भाग होता है। यानी अचेतन मन हमारे मन में कितना परसेंट होता है, नब्बे परसेंट, ठीक है, और चेतन मन कितना होता है, दस परसेंट। तो जो इदम वाली जो इदम वाली स्थिति है वो कितनी होती है, नाइन्टी परसेंट। यानी इदम है वो अचेतन मन का क्या है, राजा है। जो भी उसके अंदर जो इच्छाएं प्रकट होती है, ठीक है, इच्छाएं जननी है, उचित अनुचित का ज्ञान नहीं होता है, आनंद सिद्धांत को मानता है, ठीक है, तत्काल सुख व संतुष्टि पाना चाहता है, तो ये सभी किस में होती है, अचेतन मन के अंदर। अब देखो जो एग्जाम्पल दिया है मैंने, इसको समझने का प्रयास करते हैं। देखो, एक लड़का बाजार में फलों की दुकान के पास खड़ा है, ठीक है, आप अपने माइंड के अंदर सोच के देखिए इसको। एक लड़का है वो क्या कर रहा है, बाजार में फल की दुकान है उसके पास खड़ा है। लड़के को भूख लगती है, तो लड़के को भूख लगती है और जेब में उसके पैसे नहीं है, ठीक है, भूख लगती है और लड़के के जेब में पैसे हैं नहीं। अब उसका मन दुकान से सेब चुरा कर खाने को हो रहा है। अब उसके मन में आया कि मुझे भूख लगी है, ठीक है, लड़का है, छोटा लड़का है, उसका मन क्या है, दुकान से सेब चुरा कर खाने का हो रहा है कि उसकी भूख है वो शांत हो जाए, यानी उसको क्या हो जाए, ये आनंद सिद्धांत इसके अंदर आ जाएगा ये, ठीक है। तत्काल संतुष्टि है ये भी इसके अंदर आ जाएगा, उसको तत्काल संतुष्टि मिल जाएगी। लेकिन क्या होगा कि दुकान से सेब चुराने चुरा कर खाने का मन हो रहा है, ठीक है, तो सभी इच्छाएं इसके अंदर आ गई। तो ये कौन सी अवस्था होती है, यह इदम की अवस्था होती है। अब उसका केवल देखो मन क्या हो रहा है कि सेब चुरा कर खाने का हो रहा है, केवल उसका मन हो रहा है, यानी क्या है, यानी उसकी इच्छा प्रकट हो रही है, यानी इच्छाओं की जननी है। यहाँ पर क्या है, चुरा कर खाने का हो रहा है, लेकिन उसे क्या है, उचित अनुचित का उसको ज्ञान नहीं हो रहा है। केवल यहीं तक बात हो रही है कि उसका मन है, मन में देखो एक बार इच्छा आ जाती है हम ये काम कर ले, तो वो कौन सी अवस्था होती है, इदम वाली।
ठीक है, कौन सी है? इदम वाली। तो ये हो जाएगी, देखो, ठीक है, तो ये अवस्था कौन सी हो जाएगी? इदम। सेब चुरा कर खाने का हो रहा है, तो ये हो जाएगी इदम वाली। तो अब देखो इसके बाद में आती है अहम। अहम यानी ईगो। इसे वास्तविक सिद्धांत कहते हैं, इसे वास्तविक सिद्धांत कहते हैं। यह हमारे व्यवहार पर नियंत्रण करता है। यह हमारे व्यवहार पर क्या करता है? नियंत्रण कर लेता है। देखो कैसे करेगा, आगे बताऊंगा एग्जाम्पल के माध्यम से। यह इदम और परम अहम के बीच की संतुलन की अवस्था है। यह इदम और परम अहम, जो फर्स्ट पढ़ा है हमने कौन सा? इदम, ये देखो इदम, और नीचे है कौन सा? परम अहम। तो इन दोनों के बीच की क्या है? ये संतुलन की अवस्था है। अहम चेतन मन का क्या है? स्वामी है। अहम चेतन मन का स्वामी है। अब देखो फिर एग्जाम्पल, वही एग्जाम्पल है ये, दूसरा एग्जाम्पल नहीं है। देखो फिर क्या है कि लड़के के मन में विचार आता है कि चोरी करते पकड़े जाने पर मेरी पिटाई होगी, या फिर पुलिस द्वारा पकड़ा भी मैं जा सकता हूँ, यानी उसको पुलिस पकड़ भी सकती है, यानी उसकी क्या तो एक तो पिटाई हो सकती है, ठीक है, और एक यह है उसके मन में विचार आया कि मुझे अगर किसी ने देख लिया तो मेरी पिटाई होगी चोरी करते हुए, या फिर पुलिस है, ये पुलिस को बुला सकते हैं कि ये चोरी कर रहा है। तो अब उसके मन में ये विचार आते ही, ये मन में विचार आया है, तो ये कौन सी अवस्था होती है? ठीक है, कौन सी कंडीशन होती है ये? यह होती है, यह अहम की अवस्था है। ठीक है, तो यह कौन सी अवस्था है? ईगो। दोस्तों आपको ये इंग्लिश वाले वर्ड है, ये भी आपको याद रखने हैं। इदम है, इदम को क्या बोलते हैं? इड, I D, क्योंकि एक, जो एग्ज़ाम होते हैं, एग्ज़ाम में ज़रूरी नहीं है कि आपको इदम ही देगा, ज़रूरी नहीं इदम ही देगा, I D इड भी दे सकता है, ये अहम है, इसको ईगो दे सकता है, या फिर ईगो को अहम भी दे सकता है, ईगो नहीं देगा। तो आपको दोनों याद रखने हैं। ईगो को बोलते हैं अहम, ठीक है, परम अहम को बोलते हैं सुपर ईगो, और इदम को बोलते हैं आईडी यानी इड। तो आपको ये दोनों है, दोनों हिंदी और इंग्लिश वाले दोनों आपको याद रखने हैं इसके अंदर। फिर देखो यह क्या है, यह चेतन मन का स्वामी हो गया। किस प्रकार से चेतन मन का स्वामी किस प्रकार से हो गया? पहले तो वो चेतन अचेतन मन के अंदर सोचता है कि मुझे भूख लगी है, मैं चोरी करके ये फल खा लूँ, तो वो कौन सा है? अचेतन मन। अब चेतन मन में क्या आ गया कि मेरी पिटाई हो सकती है या फिर पुलिस द्वारा पकड़ा जा सकता हूँ, तो ये आ जाएगी कौन से? चेतन मन के अंदर। अब जो इडम, जो इदम वाली इच्छा है, यानी इदम वाली कौन सी है? उद इदम के अंदर उसके मन में क्या आया? इदम के अंदर उसके मन में ये आया कि मैं, उसका मन दुकान से सेब चुरा कर खाने का हो रहा है, यानी मैं चोरी करके सेब खा लूँ, तो ये होती है इदम वाली अवस्था। अब अहम के अंदर क्या हो गया? अहम के अंदर उसके मन में ये विचार आ गया कि चोरी करते पकड़े जाने पर मेरी पिटाई हो सकती है, तो ये आ जाएगी किसके अंदर? अहम के अंदर।
ठीक है, यानी उसके अंदर थोड़ा थोड़ा क्या है, नैतिकता का गुण आने लगा। यह होती है अहम की अवस्था। फिर आती है लास्ट अपनी परम अहम यानी सुपर ईगो। इसे आदर्शवादी या नैतिकता का सिद्धांत कहते हैं। इसके अंदर जो व्यक्ति होता है उसकी क्या, उसके अंदर क्या आती है, आदर्शवादी गुण आ जाता है, आदर्शवादी गुण आता है और नैतिकता का भी गुण आ जाता है। इसके द्वारा व्यक्ति के अंदर पश्चाताप की भावना आती है। इसके अंदर क्या है, व्यक्ति के अंदर पश्चाताप। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि यही एग्जाम्पल लें, कोई भी एग्जाम्पल ले लो, कोई भी एग्जाम्पल ले लो। जैसे दो लड़के हैं, आपस में लड़ाई कर रहे हैं, झगड़ झगड़ रहे हैं, ठीक है। अब देखो वो सोचेगा कि मैं इसको मार, ये मैं इसको मारूँ, वो सोचेगा मैं इसको मारूँ, तो वो कौन सी अवस्था है, इदम वाली। ठीक है, फिर उसके मन में आएगा यार मुझे किसी ने देख लिया तो वो वापस मुझे पीटेगा, तो वो आ जाती है कौन सी, अहम वाली कंडीशन। फिर सुपर ईगो वाली कौन सी कंडीशन आएगी, सुपर ईगो वाली कंडीशन आएगी परम अहम वाली, नहीं ये तो पागल है, ये तो मुझे मार सकता है, लेकिन मैं पागल नहीं हूँ। ठीक है, मैं पागल नहीं हूँ, मैं इसको नहीं मारूंगा, इसको चोट लग सकती है, कहीं पर भी लग सकती है, बड़ी चोट लग सकती है तो दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, तो वो आती है कौन सी, परम अहम वाली अवस्था। ठीक है, तो इसके अंदर क्या होता है कि पश्चाताप की भावना आ जाती है। यह देवत्व का प्रतीक है। यह इदम की पशु प्रवृत्ति की आलोचना करता है कि इदम की पशु प्रवृत्ति यानी इदम की जो अवस्था होती है वो क्या होती है, पशु प्रवृत्ति, यानी चोरी करना। ठीक है, चोरी करना, चोरी मतलब चोरी करने का जो भी उसके मन में ख्याल आया है, ठीक है, उसके अंदर बिल्कुल भी पश्चाताप की भावना नहीं होती है। किसके अंदर, इदम के अंदर। तो उसकी क्या करता है, ये आलोचना करता है, उसके बिल्कुल विपरीत है सिद्धांत कौन सा, परम अहम। अब देखो एग्जाम्पल वही है। फिर लड़के के मन में विचार आता है कि चोरी करना पाप है, चोरी करना पाप है, यह अनैतिक कार्य है। तो यह कौन सी अवस्था होती है, यह होती है परम अहम की। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों टॉपिक को आसानी से समझ गए होंगे। दोस्तों इजी है और एग्जाम्पल में बहुत बार आता है, लगभग लगभग रीट की एग्ज़ाम होती है उसके अंदर तो आता ही आता है। पीछे वाले जो पेपर हैं आप उठा के देख लेना, उसके अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।